नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। हम ना तुम्हें खोना चाहते हैं, ना तुम्हारी यादों में रोना चाहते हैं, बस तुम्हारा साथ मिले हमें हर पल, बस इतनी सी बात तुमसे कहना चाहते हैं। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी ओर से ढेर सारी बधाइयाँ हो और गुड विशेस हो। तो चलिए अब स्टार्ट कर लेते हैं। मैं धन्यवाद करता हूं मेरे बीते हुए कल को, जिसने मुझे बहुत कुछ सिखाया, और भविष्य को कहता हूं कि मैं और भी कुछ सीखने के लिए तैयार हूं। तारीफ निकालने वालों से ज्यादा गलतियां निकालने वालों को सीरियस लीजिए। आज जो दर्द सह रहे हो वो जो है कल आपकी ताकत बनेगी। याद रखिए कि पुरानी आदतें नए रास्ते नहीं खोलती। कितना अच्छा हो जब आप अपने माइंड को इतना ट्रेन कर दो कि जब भी कोई आपको कुछ भी कह दे तो आपको बुरा ना लगे। वहां आप साइलेंट रहें, क्योंकि कई बार चुप रहना ही सबसे बड़ा जवाब होता है। इंसान सफल तब होता है जब वो दुनिया को नहीं बल्कि खुद को बदलना शुरू कर देता है। इंसान सफल तो तब होता है जब हर इंसान में पॉजिटिव साइड देखना शुरू करता है। हम सब बड़े होते ही कुचल देते हैं पैरों तले अपने बचपन को, लेकिन कुछ लोग इसे अपने अंदर जिंदा रखते हैं। अपने जीवन के सारे दिन एक कैदी की तरह गुजारने से अच्छा है कि आजादी के लिए लड़ते हुए मर जाओ। जो खिलाड़ी है उसी को पता है कि वो कितनी बार फेल हुआ है। ऑडियंस को उसकी आखिरी कोशिश ही नजर आती है जो उसकी काम कर गई। जो शेर जितना जख्मी होता है वो उतने ही भड़क के साथ वापिस आता है। इतने आसान मत बनो कि कोई भी आपको जान सके। उन्हें जोर लगाने दो ये समझने के लिए कि आप दरअसल क्या हो। एक जिंदा इंसान ही ये बात बिना डरे बोल सकता है कि मेरी जिंदगी में कितने ही दुख, कितने ही स्ट्रगल आए, मैं उन सब परेशानियों का सामना करने के लिए तैयार हूं, क्योंकि जीवन एक परिश्रम है। अगर आप सूर्य की तरह चमकना चाहते हो तो पहले सूर्य की तरह तपिए। अब्राहम लिंकन कहते हैं कि मैं धीरे चलता हूं लेकिन कभी भी पीछे नहीं मुड़ता।
सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए शुभ रंग यानी कि लकी कलर रहने वाला है ऑरेंज यानी कि केसरी, और शुभ अंक रहने वाला है नौ। आज दिन की धीमी शुरुआत हो सकती है यानी कि स्लोली से। Slow and steady wins the race आपने सुना ही होगा। इसी तरह आज आपके साथ हो सकता है। अगर आज आप हर कार्य को धीरे से, सब्र और संतोष से करेंगे तो आज आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। अगर आप अपने काम पर ध्यान केंद्रित करते हैं तो आप शाम तक चीज़ों को पूरा कर ही लेंगे। परिस्थिति आपके अनुसार नहीं होगी, लेकिन इतनी बुरी भी नहीं है कि आपको कोई परेशानी हो सके।
फिजूल की चिंताओं में आज का दिन खराब मत कीजिएगा, ये मेरी तरफ से आपको स्पेशल हिदायत है। अपनी ऊर्जा और आइडियाज़ को ठीक दिशा में लगाइए। पुरानी बातों को सोचने से कोई भी आपको फ़ायदा नहीं हो सकता है, बल्कि उल्टा आपका समय वक्त जो है खराब हो सकता है। वहीं आज रोज़मर्रा और दैनिक कार्यों में आज ज़्यादा बिजी रहने वाले हैं। आज आप अपने सारे के सारे काम को पूरा जोश के साथ करेंगे और उत्साह से निपटाएंगे। घर में किसी नई चीज़ों की खरीदारी भी हो सकती है। लोग आपकी योग्यता और प्रतिभा की सराहना करेंगे। खासकर आज जो स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट्स के लिए समय बहुत ही अनुकूल हो सकता है। आज जो है आपको अपने टीचर की ओर से सराहना मिल सकती है। इसी के साथ ही जो आपने एग्ज़ाम किए थे ऑनलाइन, उसका रिजल्ट भी आपको बहुत ही बेहतर मिलने वाला है। जो लोग नीट के एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं, उनको अपने ध्यान को है केंद्रित करना पड़ेगा ताकि जो है आप अच्छे से एग्ज़ाम दे पाएँ। इसी के साथ ही किसी इम्पोर्टेंट व्यक्ति के साथ कोई कहा सुनी भी हो सकती है, जिससे कि रिश्तों में कड़वाहट भर जाएगी। साथ ही आप किसी मुसीबत में भी पड़ सकते हैं, इसीलिए अपने गुस्से को काबू में रखिए और जल्दबाजी बिल्कुल भी मत कीजिएगा, क्योंकि जल्दबाजी में अक्सर काम बिगड़ जाया करते हैं। दिलचस्प लोगों से आज मिलते हुए आपका समय शानदार तरीके से गुजर सकता है और वे आपकी नौकरी में काफ़ी मदद भी कर पाएंगे। नया अगर आप कुछ करना चाहते हैं आज के दिन तो उसके लिए बढ़िया दिन कहा जा सकता है। कोई नई योजना प्लानिंग बनाइए, लेकिन उस पर काम करने की भी ज़रूरत है, बल्कि बातों से काम नहीं चलेगा, ये काम जो है आपको कुछ करना भी पड़ेगा। पुराने जो रुके हुए काम थे वो बनने लगेंगे और कुछ समय से चली आ रही परेशानियां आपकी जल्दी ही खत्म होने वाली है। सितारे कह रहे हैं कि ये सब आप अपने ही सहजता से कर लेंगे। आप अपने धर्म को बस निभाइएगा, अपनी जिम्मेदारियों पर फोकस करिए। जिम्मेदारियों पर फोकस करेंगे तो सारे के सारे काम अपने आप महत्वपूर्ण तरीके से पूर्ण होते चले जाएंगे। राशि स्वामी शुक्र का राशि में ही विराजमान होना आज आपको सब सुख सुविधाएं देने के लिए तत्पर है, यानी कि आज काफ़ी ज़्यादा जो है आपको सुख सुविधाएं मिलने वाली है। पैतृक संबंधी प्रॉपर्टी का मसला भी आज हल हो सकता है। अपनी उपलब्धियों को और ज़्यादा बेहतर बनाने का आज आपको भरपूर मात्रा में प्रयास करना चाहिए। कोई इंपॉर्टेंट सफलता हासिल नहीं हो पाएगी, इसलिए ज़्यादा मेहनत की भी ज़रूरत है। मित्र वर्ग से थोड़ा बचकर रहिएगा, कोई गलत एडवाइस भी दे सकता है। साथ अपनी वाणी भी आज आपको मधुरता लानी ज़रूरी है। चलिए अब आगे बढ़ते और बात करते हैं आज के बिजनेस और करियर के बारे में। तो बिजनेस और करियर आज का कहता है कि व्यवसाय के क्षेत्र में आज कोई खास सफलता नहीं मिल पाएगी। खर्चों पर आपको काबू करना ही होगा। पैसा आने से पहले जाने का रास्ता क्या रहेगा। नौकरी पेशा व्यक्तियों के लिए कोई तरक्की संबंधी योग भी बन रहा है। हो सकता है जो तरक्की है आपको विदेश से प्राप्त हो या फिर किसी देश से आपके अलावा आपके लोकल स्टेट से भी बाहर प्राप्त मिल सकती है। इसलिए आपको जो है बस अपनी मेहनत करते चले जाना है।
आज कार्यक्षेत्र में नए विचारों से बहुत ही ज़्यादा आपको लाभ मिलने के संकेत नजर आ रहे हैं। सितारे कहते हैं कि आज उन्नति के अवसर बहुत मिलेंगे और इस ऊर्जा को जो है आपको भरपूर मात्रा में लाभ उठा लेना चाहिए। इसके साथ ही व्यवसायिक स्थल पर लाभ की अपेक्षा मेहनत करें, बल्कि फल की चिंता मत कीजिए, मेहनत पर ज़्यादा जोर रखिएगा। कर्मचारियों में साझेदारी की गतिविधि और क्रियाकलाप पर पूरी नजर रखें। धन हानि होने के योग भी बने हुए हैं, सितारे कह रहे हैं। इसके साथ ही जो है अगर आज के दिन आप गुप्त रूप से दान करते हैं तो बेटर रहेगा। साथ ही में प्रियजन जो हैं आपके काफ़ी ज़्यादा साथ देंगे आपके काम में। कार्यक्षेत्र में जल्द ही परिस्थितियां सामान्य होने वाली हैं, लेकिन बातों और चीज़ों को जाने दें ताकि कुछ नया उसकी जगह ले सके। इसलिए आज आपको पुरानी चीज़ों को छोड़कर कुछ नया और एक्स्ट्रा करना चाहिए। अगर आप कुछ नया और इनोवेशन करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है आपकी तरफ आकर्षित हो पाएंगे। तो ये थी बात की हमने बिजनेस और करियर की। तो अब हम बात करने वाले हैं आज के लव लाइफ के बारे में। तो आज की लव लाइफ आपके लिए कहती है कि पारिवारिक वातावरण जो है बहुत ही सुखद और आनंदमय रहने वाला है। साथ ही साथ में घर के बुजुर्गों का आशीर्वाद और प्यार आपको मिलेगा और ये सबसे बड़ी बात है। प्रियजनों के साथ किसी बात पर छोटा-मोटा तनाव हो सकता है, इसका कारण आपके बच्चे भी हो सकते हैं। छोटी-छोटी बातों को दिल पर मत लीजिएगा, बल्कि उन्हें इग्नोर करना सीखिए। अगर आप इग्नोर करना नहीं सीखेंगे तो आपके रिश्ते में दरारें पैदा लगातार होती चली जाएंगी। वहीं आज पारिवारिक व्यवस्था को लेकर पति पत्नी में कोई तकरार तो होगा ही, लेकिन ये पल भर के लिए होगा, यानी कि जल्दी ही माहौल बहुत ही मधुर और मीठा बनना शुरू हो जाएगा। अविवाहितों के लिए आज कोई बहुत ही अच्छा प्रपोजल आ सकता है, बल्कि आज आप कोई प्रपोजल स्वीकार कर लेना चाहिए। और अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो वो भी आपको हाँ में मिल सकता है, तो जिससे जो है आपका आज का जो दिन है वो काफ़ी अच्छा बन जाएगा, जिसे आप फूला नहीं समाएंगे। तो चलिए हमने बात की भी लव लाइफ की और आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के हेल्थ के बारे में। तो आज आपकी हेल्थ यानी कि स्वास्थ्य कहता है कि आज तनाव के कारण सिर दर्द जैसी परेशानी हो सकती है। आप में से कुछ लोगों को माइग्रेन भी हो सकता है। डायबिटीज़ वाले जो पेशेंट हैं वो भी अपने खान पीने की चीज़ों पर ध्यान रखिए, परहेज़ रखिएगा, ज़्यादा मीठा मत खाइए। ऊर्जा की थोड़ी बहुत कमी नज़र आ रही है और हाँ, अगर जितनी भी ऊर्जा है उसका तो कम से कम आज आपको सही तरीके से उपयोग करना ज़रूरी है। इसके साथ ही पिछले कुछ समय से चली आ रही स्वास्थ्य से रिलेटेड कोई भी परेशानी थी उससे आपको आज मुक्ति मिल सकती है। सिर दर्द की समस्या रहेगी जैसा कि मैंने अभी कहा। उसी के साथ ही आज जो है पुरानी बातों को दिल से मत लगाइएगा। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको मानसिक अशांति पैदा हो सकती है। बल्कि जो बीत गया सो बीत गया, उसे जाने दीजिए, नहीं तो सेहत आपकी गड़बड़ रहेगी और आपका मन जो है पढ़ाई में भी नहीं लग पाएगा और साथ ही साथ में आपका मन जो है बिजनेस या घर के कामों में भी नहीं लग पाएगा। इसलिए इन सब चीज़ों से दूर रहे, फिजूल की चिंता करने की कोई आज ज़रूरत नहीं है।
तो ये बात की हमने स्वास्थ्य की और अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आज आपके लिए विशेष उपाय रहेगा कि आज आपको जो है दुर्गा चालीसा का पाठ पढ़ना चाहिए। साथ ही अगर आप माता के मंत्रों का जाप करते हैं, जैसे कि ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, इससे भी आपको बहुत ही अधिक ज़्यादा फायदा हो सकता है। साथ ही साथ में अगर आप गुप्त रूप से कन्याओं को, छोटी कन्याओं को दान करते हैं, उससे आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।